इसके बन जाने के बाद यहां आने वाले तीर्थियात्रों को इसका लाब मिलेगा मगर इन दिनों निर्माणा दीन यह परियोजना पहाड के लोगों के लिए मुसीवत बनी हुई है ठेकेदारों की मनवादी में अधिकारियों की लापरवाई के चलते हैं इन दोनों निर्माणा दीन सड़क कटिंग से उड़ रही दूल यहां के मुसाफिरों के लिए मौद बन कर हवा में खुल रही है वहीं दूसरी और पर्यावन पर भी इसका प्रतिकूल प्रवाब पढ़ रहा है दूपईया बाहन चालकों के कहना है कि मानकों के हिजाब से ठेकेदार को सड़क पर पानी का बरावर छिड़काप करना चाहिए ताकि लोगों को दिक्कतों का सामना ना करना पड़े मगर इसकी लापरवाई लोगों की जान पर भारी पढ़ रही है कई बार कहने के बावजूद ने ठेकेदार सुने नह अधिकारी आकट जनता जाए तो जाए कहाँ बहुत सारी हैं हाला कि ये योजना बड़ी मात्यों कांग सी लेकिन बरत्मान समय में लोगों के बास्ते पर परवाव पढ़ रहा है और चिटकाओ पानी का होना चीए नहीं हो रहा है दिन भर में एक आत गाड़ी बेज देते ये के वल खाना पूरती के लिए ऑर इससे आने जाने वाले और गावों को बूदाल से बड़ी दिक्कत हो रही है और इस संबेदन शिर बक्त पे राज़ फानी का चिटकाओ तो होनाइशी है परियावरान को भी इसका उपसंग और बड़ा परियावरान को इनने शने वे हैं पेट पोदे उस दूल से और गाउं भी शने वे हैं और यह इनका बड़ा दोई भागे पूंड़ है यह तांसिंग नेगी अनेगी साब आप लोग यहां पर चलना है दुपायावान कितनी द दिकत है कि धूल पानी की व्योस्ता यहां पर बिर्कुल नहीं है एनज की तरफ से 10 मिनट का जाम जो है यह 20 मिनट आदा गंटा एक घंटा तर जाम ले रहे हैं इन चार जिनके बिरकुल आपरवा हैं कहना नहीं मानते हैं जो है गालों को कहते कि आदा गंटा रोको कई सब रशी अभी जो हैं दो लड़के बच गए थोड़ा अपने चाहां से हाथ दो बढ़ता है एक बाइक वाला आगे निकांगा दो पीछे वापास दूल से कितने दिकत हैं अभी बहुत दिकत हैं कंपने दिकत हैं हमारे पूरे खराब हो जाने में कम सब दो तीन घंटे का करें झाले चाहँए हैंज कर दो दूल खotयों कर दो पूम पूम 뚜ड़ां निकत हैं टो मुले हैं आएक में दो त precaution कर दूमें थाराब है झाले के जपे भी एक घ हैंद़ता हैं वाले चाहँए हैं यद्न से घ्यों में उत्ज़ते हैंज से वल्स दूमें से टी हैंदू ध झाल झाल